हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अखिल और मैं पिछले 12 साल से JEE एस्पिरेंट्स को ट्रेन कर रहा हूं। आज हम कुछ ऐसी गलतियों के बारे में बात करेंगे जो शायद आप भी कर रहे हो। आज जिस गलती के बारे में हम बात करेंगे वो है concept of point of inflection, जो आपने एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव्स में पढ़ा ही होगा। तो आइए जानते हैं जो पहली गलती है वो बच्चे क्या करते हैं।
हेलो दोस्तों, आइए बात करते हैं POINT OF INFLECTION की। जो गलतियां लोग करते हैं उसे समझते हैं। सबसे पहले इन्फ्लेक्शन की डेफिनेशन समझते हैं। Point of inflection is a point where the curve changes the sign of its curvature. यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे डेफिनेशन साफ तौर पे लिखा हुआ है, it changes the sign of its curvature. Sign of the curvature का कहने का ये मतलब है दोस्तों कि वो ऐसा पॉइंट होता है जहां पे कर्व अपने कॉन्केविटी का जो नेचर होता है वो चेंज करता है। यहाँ दो एग्जाम्पल मैंने आपके लिए साइट किए हुए हैं, इनफैक्ट आप इसे तीसरा एग्जाम्पल भी कह सकते हैं। पहले एग्जाम्पल को अगर आप गौर फरमाएं तो आप देख पा रहे होंगे कि कर्व पहले ए के पहले कॉन्केव डाउनवर्ड्स था, ए के बाद वो कॉन्केव अपवर्ड हुआ। तो ए वो ऐसा पॉइंट है जहां पे उसने अपनी कॉन्केविटी को चेंज किया, करेक्ट। और यहाँ पे आपको देखने को ये भी मिल रहा होगा कि जिस तरीके से मैंने कर्व को बनाया है उस प्रकार से आपको देखने को मिल रहा होगा कि यहाँ तो डेरिवेटिव जीरो है। ओके, आगे देखते हैं दूसरे एग्जाम्पल पे। यहाँ पे सेकेंड एग्जाम्पल में कर्व अपने कॉन्केविटी को फिर से चेंज कर रहा है। ए के पहले कॉन्केविटी ऊपर की तरफ थी, अब ए के बाद कॉन्केविटी नीचे की तरफ है। यहां पर भी आप देख पा रहे होंगे कि इसका डेरिवेटिव जीरो है, राइट। अब इन दोनों एग्जाम्पल से बच्चे एक रॉन्ग नोशन बना लेते हैं, एक गलत कंसेप्ट बना लेते हैं कि डेरिवेटिव जब जीरो होता है तभी POINT OF INFLECTION आता है। दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है। आज इसीलिए मैं आपके लिए वीडियो लेके आया हूं कि ये mistake year after year, year after year बच्चे करते हैं। थर्ड एग्जाम्पल से ये बात साफ तौर पे जाहिर हो जाती है कि कर्व का डेरिवेटिव जीरो होना जरूरी नहीं है POINT OF INFLECTION पे। यहां पे मान लीजिए सी एक ऐसा पॉइंट मैं आपको दर्शा रहा हूं जहां पे कर्व अपनी कॉन्केविटी को चेंज कर रहा है। इस पॉइंट पे आप देख पा रहे होंगे derivative of the curve is not equal to zero, but यहां पे एक POINT OF INFLECTION है, right. So POINT OF INFLECTION वो पॉइंट होता है बेसिकली जहां पे अगर आप एक टेंजेंट ड्रॉ करें तो वो टेंजेंट कर्व को उसी पॉइंट पे क्रॉस करे। मैं फिर से दोहरा देना चाहूंगा, POINT OF INFLECTION बेसिकली वो पॉइंट होता है जहां पे अगर आप टेंजेंट ड्रॉ करें तो टेंजेंट उस कर्व को उसी पॉइंट पे कट करे। आपके लिए एक कर्व ड्रॉ किया है, एक क्यूबिक इक्वेशन है और इस क्यूबिक इक्वेशन पे एक मैंने पॉइंट चूज कर लिया है ए, राइट। ए पर एक टेंजेंट ड्रॉ किया गया है। अब मैं आपको यहां पे दिखा देना चाहूंगा कि ये टेंजेंट इस कर्व को ए पे मात्र टच कर रहा है।
इस जो पोजीशन है, इस पोजीशन पे कर्व को मात्र टेंजेंट टच कर रहा है। अब मैं इस पॉइंट ए को चेंज करूँगा। आप देख रहे होंगे कि उस पर बनाया हुआ टेंजेंट भी साथ साथ मूव कर रहा है, करेक्ट। अब तक ऐसी कोई सिनेरियो नहीं आई जहाँ पे टेंजेंट ने कर्व को उसी पॉइंट पे कट किया हो। अब आप देखेंगे कि धीरे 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 मैं एक ऐसे पोजीशन पे इस पॉइंट को ले जाऊँगा जहाँ पे टेंजेंट ने कर्व को उसी पॉइंट पे कट किया है जहाँ पे आपने टेंजेंट बनाया है। So here the tangent is cutting the curve at the point of tangency. दोस्तों ये है वैसा पॉइंट जहाँ पे आपको इन्फ्लेक्शन मिलता है और जरूरी नहीं है कि इस पॉइंट पे कर्व की जो डेरिवेटिव है वो जीरो हो।
तो ये थी पहली गलती। अब जानते हैं दूसरी गलती जो लोग करते हैं वो क्या है।
करते हैं दूसरी गलती की जो कि और भी खतरनाक है। बच्चे समझते हैं कि चलो फर्स्ट डेरिवेटिव का जीरो होना तो अनिवार्य नहीं होता है POINT OF INFLECTION के लिए, पर डबल डेरिवेटिव का जीरो होना अनिवार्य होता है। दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं है। जब आप कहते हैं double derivative equal to zero, ये मात्र इस बात का संदेह देता है कि डबल डेरिवेटिव टेस्ट फेल हो चुका है, डबल डेरिवेटिव टेस्ट फेल हो चुका है। डबल डेरिवेटिव टेस्ट का जो इस्तेमाल होता है वो बेसिकली होता है पॉइंट ऑफ एक्सट्रीमा फाइंड करने के लिए, जिसे लोकल मैक्सिमा और लोकल मिनिमा भी कहते हैं। तो यहाँ पे जब डबल डेरिवेटिव पॉजिटिव होता है किसी पॉइंट पे, तो उस पॉइंट पे लोकल मिनिमा होता है, क्योंकि कर्व का जो कर्वेचर होता है वो कॉन्केव अपवर्ड्स होता है, राइट। इस केस में आपका डबल डेरिवेटिव है, मान लीजिए ये पॉइंट ए है, इस पॉइंट पे आपका डबल डेरिवेटिव पॉजिटिव होगा। जब आपका कर्व का डबल डेरिवेटिव किसी पॉइंट पे नेगेटिव होता है, जैसे मान लीजिए एक पॉइंट बी है, यहाँ पे आपका डबल डेरिवेटिव नेगेटिव है, तो यहाँ पे आपका पॉइंट ऑफ लोकल मैक्सिमा होता है, जिसे हम यहाँ पे लिख देते हैं लोकल मिनिमा और यहाँ पे लोकल मैक्सिमा। बट अगर आपका डबल डेरिवेटिव किसी पॉइंट पे जीरो आ जाए, मान लीजिए पॉइंट सी पे जीरो आ जाए, तो उसका बस ये मतलब होता है डबल डेरिवेटिव वहाँ फेल हो चुका है। इसका ये मतलब नहीं होता है कि वो POINT OF INFLECTION हो गया, बिल्कुल नहीं। POINT OF INFLECTION तब होता है जब डबल डेरिवेटिव जीरो हो और ट्रिपल डेरिवेटिव जीरो नहीं हो, तब जाके आप कह सकते हैं कि C is a point of inflection. तो अब बात आती है कि किसी भी कंटिन्यूअस और डिफरेंशिएबल कर्व के लिए हम लोग POINT OF INFLECTION कैसे निकालें, या इस बात को कैसे जानें कि कोई पॉइंट POINT OF INFLECTION है या नहीं। तो दोस्तों कई बार तो ये आपके क्वेश्चन पर भी निर्भर करता है, पर जो हम लोग टेस्ट इस्तेमाल करते हैं जो कि एक बहुत ही रोबस्ट टेस्ट है, वो है एनथ डेरिवेटिव टेस्ट।
Nth derivative test ये कहता है कि मान लीजिए कोई पॉइंट सी है जहां पे आपका फर्स्ट डेरिवेटिव जीरो हो जाए, सेकेंड डेरिवेटिव भी जीरो हो जाए, थर्ड डेरिवेटिव भी जीरो हो जाए, और ऐसे करते करते आपका nth derivative भी जीरो हो जाए। बट ये ऐसा पॉइंट है जहां पे आपका n plus one derivative zero नहीं है। मान लीजिए कि ये पॉइंट, ये वैल्यू k है। तो इसके लिए हम एक छोटा सा एल्गोरिथम आपको बताते हैं यहाँ पे, जो आपके लिए JEE के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा। यहाँ पे एल्गोरिथम ये है कि अगर, अगर आपका जो n value है, अगर आपका जो n value है ये एक ऑड नंबर है, राइट? आपका जो n value है ये एक ऑड नंबर है, और ये जो k value जो आपके सामने यहाँ पे आई है, let's say जिसकी वैल्यू जो आपने नॉन जीरो दिखाई है वो k value आपकी लेस देन जीरो है, इसका ये मतलब होता है C is a point of local maxima, correct? और अगर आपकी k की वैल्यू पॉजिटिव आती है तो इसका ये मतलब है C is a point of local minima, right? पर साथियों अगर मान लीजिए n आपका इवन आता है, अगर n आपका इवन आता है मतलब आपके ऑर्थ डेरिवेटिव पे ये नॉन जीरो वैल्यू देता है, तब जाकर, तब जाके दोस्तों C is a point of inflection यहां पे हो पाता है, अन्यथा नहीं। तो इन दो गलतियों से आपको बचना चाहिए।